किसान वीरों, जब धान की बालियों में दाना भरने की अवस्था होती है, मतलब Flowering Stage में जब दाना खुलता है, तो इसी समय ही फंगस के स्पोर्स दानों के अंदर चले जाते हैं और इसलिए इस समय ही ज़्यादातर कई जगहों पर False Smut, जिसे हम कंडुआ रोग या हल्दी रोग के नाम से भी जानते हैं, तो ये रोग भी कई खेतों में देखने को मिल रहा है, क्योंकि ये रोग जब एक पौधे में होता है तो ये बहुत ही तेजी से दूसरे पौधों में फैल जाता है और जिसके बाद ये उन पौधों के दानों को भी पूरी तरह से Effect करता है। मतलब दानों का वजन कम रहता है, दानों की Quality खराब हो जाती है और अगर हमने इस फसल का बीज बनाना हो तो बीज की Germination 35% तक कम रह जाती है और इसलिए अगर इस रोग की समय से रोकथाम ना की जाए तो फसल में 25 से 30% तक की पैदावार में गिरावट देखी जा सकती है। और बात करते हैं कि ये False Smut हमारी फसलों में क्यों आता है, तो इस बीमारी के आने का अनुकूल मौसम ये होता है कि जब टेम्परेचर 25 से 35 डिग्री सेल्सियस हो और ह्यूमिडिटी 90% से ज़्यादा हो, या फिर बारिश का लगातार आना, या फिर नाइट्रोजन का प्रयोग बहुत ज़्यादा मात्रा में करने से, तो ये सब कारण होते हैं इस बीमारी के आने के। और ये जो False Smut होता है ये Flowering Stage से स्टार्ट होता है और लास्ट तक रहता है, मतलब कि धान पकने तक रहता है। और इसलिए रोग आने से पहले ही हमें कुछ बातों का खास ध्यान रखना जरूरी होता है, जैसे कि बीज बुआई करते समय जो उपयुक्त किस्में हैं तो उन्हीं का ही चयन करना चाहिए। मतलब जो हमारे एरिया में जो सुटेबल किस्में होती हैं या रिकमेंड की जाती हैं तो उन्हीं किस्मों की ही बुआई करनी चाहिए। और बीज बोने से पहले बीज का शोधन करना बहुत ही जरूरी होता है। और अगर किसी कारण से बीज शोधन नहीं कर पाए तो फिर हमें Syngenta का folio gold, जिसमें टेक्निकल आता है Chlorothalonil प्लस Metalaxyl, तो इस folio gold का छिड़काव कर देने से False Smut जैसे रोगों के आने की पॉसिबिलिटी बहुत कम रहती है और ये हमारा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस भी है। और सबसे जरूरी बात यह है कि ये बीमारी जिन धान की किस्मों में देखी गई है तो उन धान की किस्मों में दवा डालने के बाद भी पूरा 100% रिजल्ट नहीं मिलता है और इसलिए अगले साल हमें उन किस्मों का चुनाव करना चाहिए जिन किस्मों में ये रोग नहीं आता है, या फिर जिन खेतों में ये रोग आया था तो उन खेतों का बीज भी अगली फसल के लिए इस्तेमाल नहीं करना है। तो इस बात का भी हमें ध्यान रखना बहुत ही जरूरी होता है। मगर उससे पहले जो किसान वीर हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप भी हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको हर एक फसल के बारे में सही टाइम पे सही जानकारी मिलती रहे। तो चलिए जान लेते हैं कि धान की फसल में False Smut की रोकथाम कैसे करें। सबसे पहले बात करते हैं कि ये folio gold False Smut पे कितना ज्यादा इफेक्टिव है। तो folio gold ये कॉन्टैक्ट प्लस सिस्टमिक तरीके से फंगस पर अटैक करता है, मतलब कि इसकी स्प्रे करने के तुरंत बाद जो फंगस के स्पोर्स होते हैं तो वह इसके संपर्क में आते ही खत्म हो जाते हैं और सिस्टमिक तरीके से ये पौधों में फैलकर एक लंबे समय तक फंगस को कंट्रोल करके रखता है। और इसमें जो टेक्निकल आते हैं वो है 3.3% मेटालैक्सिल प्लस 33.1% है Chlorothalonil। और किसान वीरों, इसके अलावा भी folio gold नहीं मिलता है तो फिर हमें लेना है टेबुकोनाजोल ढाई सौ एम एल प्रति एकड़ प्लस मैनकोजेब चार सौ ग्राम प्रति एकड़ और साथ में स्ट्रेप्टोसाइक्लिन। तो इन तीनों का अलग अलग घोल बनाकर स्प्रे करने से जो False Smut आ गया है तो वह वहीं पे रुक जाएगा और आगे नहीं बढ़ेगा। और folio gold को आप धान की फसल के अलावा आलू की फसल में लेट ब्लाइट और टमाटर की फसल में अर्ली ब्लाइट और इसके अलावा भी आप इसे लगभग सभी प्रकार की फसलों में anthracnose, leaf spot, damping off और पाउडरी मिल्ड्यू जैसे रोगों को कंट्रोल करने के लिए डाल सकते हो। और बात कर लेते हैं इसकी सही मात्रा के बारे में। तो folio gold की सही मात्रा लेनी है 400 सौ एम एल प्रति एकड़ और धान की फसल में False Smut जैसी बीमारी के लिए पानी की मात्रा लेनी है 200 लीटर प्रति एकड़। और बात कर लेते हैं इसकी कीमत के बारे में, तो इसके एक लीटर पैक की कीमत रहेगी सोलह सौ रुपये। तो किसान वीरों, यही सब कुछ था कि धान की फसल में False Smut के बेस्ट उपाय। धन्यवाद।